Hi friends, welcome to Kalakar academy. मेरा नाम है ronit ghosh और आज हम लोग एक टेक्निक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। टेक्निक है हारमोनिका में क्लोज टू ओपन टेक्निक। आपने बहुत टाइम सुने होंगे कि क्लोज टू ओपन वाला ट्रिक्स जो हम लोग गाने में, मतलब मैं आप लोगों को सिखाने टाइम, सिखाने के टाइम बहुत टाइम बोले हुए हैं कि क्लोज टू ओपन बजाइए, क्लोज टू ओपन टेक्निक बजाइए, क्लोज टू ओपन ट्रिक्स के बारे में आपने सुने होंगे मेरे वीडियो में, राइट। तो मैंने वीडियो में तो बताए थे कि क्लोज टू ओपन कैसे बजता है, कैसे ना बजता है। आज अलग से ये वीडियो क्रिएट करने की मतलब ये है कि आगे जाके हम कभी भी आपको रेफरेंस वीडियो के तौर पे अगर बोले कि क्लोज टू ओपन वाला वीडियो आप देख लीजिएगा, तो आपको ये वीडियो आज जो शूट हो रहा है ये वीडियो को आपको देखना है। अगर मैंने आपको कभी भी बोल दिया कि क्लोज टू ओपन टेक्निक को आपको देखना है, सीखना है, फिर आप क्लोज टू ओपन टेक्निक गाने के ऊपर बजाएंगे, राइट। तो गाने को तो आज हम लोग बात नहीं करेंगे, आज हम लोग बस टेक्निक के बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि गाने में तो हम लोग क्लोज टू ओपन जब आता है तब हम लोग करते ही है, राइट। तो टेक्निक कुछ इस तरीके से है कि क्लोज टू ओपन बोल रहे हैं, राइट। तो पहला जो नोटेशन है वो आपका क्लोज रहेगा, सेकेंड जो नोटेशन है वो आपका ओपन रहेगा। ये तो मतलब मेन बात हो गया कि क्लोज आपका पहला नोटेशन हो गया, सेकेंड नोटेशन ओपन हो गया, राइट। पर ये आपका मतलब ये आपको याद रखना है कि ये दो सिचुएशन हो सकता है। एक सिचुएशन हो सकता है कि आपका सेम होल रहे और एक सिचुएशन हो सकता है आपका डिफरेंट होल रहे। कैसे, आप थोड़ा सा मतलब सोचिए, मैं ट्वेल्व होल्स हारमोनिका के बारे में बात कर रहा हूं, ओके। तो मैं जो एग्जाम्पल बोल रहा हूं उनके बारे में थोड़ा सा सोचिए। जैसे एग्जाम्पल आप मान लीजिए कोमल रे सा, कोमल रे और सा, अगर ये एग्जाम्पल लिया जाए तो ये पांच नंबर होल में आपका कोमल रे बजता है सा को प्रेस करने से, और उसके बाद सा बज जाता है। अच्छा चलिए हम लोग बोर्ड में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, फिर हम लोग फेस टू फेस इधर हैंड मूवमेंट के साथ बात कर लेंगे। एग्जाम्पल को हम लोग थोड़ा सा बोर्ड में समझ लेते हैं दोनों केस को कि क्या होता है दोनों केस, ओके।
हो गया आपका close to open technique, close to open, okay, close to open technique,
या आप हेडिंग कर सकते हैं क्लोज टू ओपन टेक्निक करके, ओके। और मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये मैं बोलता हूं बस क्लोज टू ओपन टेक्निक। जब आप किसी के पास जाके बोलेंगे ना कि क्लोज टू ओपन टेक्निक मैंने सीखे, वो लोग नहीं समझेंगे, राइट। तो आपको बजा के दिखाना पड़ेगा। तो ये मैं बस अपने सुविधा के लिए क्लोज टू ओपन टेक्निक नाम दे दिया हूँ, इसका अलग से कोई नाम नहीं होता। ये मैं बस अपने स्टूडेंट्स को सिखाने के लिए एक बस नाम दे दिया हूँ, आप मान लीजिए, ठीक है। तो ये मेरा प्रोसीड्योर है और मैं जब भी वीडियो बनाऊंगा मैं क्लोज टू ओपन टेक्निक ही बोलूंगा, और दूसरे में हम लोग ओपन टू क्लोज भी सीखेंगे, वो आगे की वीडियो रहेगी उसमें हम लोग सीखेंगे। तो आज सीखेंगे क्लोज टू ओपन वाला टेक्निक। तो देखिए मैं बोले हूं आपको कि इसमें दो होता है, दो सिचुएशन होता है। क्या एक सिचुएशन होगा आपका सेम होल में राइट। और एक सिचुएशन होगा आपका डिफरेंट होल में। अभी सेम होल और डिफरेंट होल का क्या मतलब है, जैसे आप अगर लिखेंगे, पहले सेम होल का कंसेप्ट देख लेते हैं कि सेम होल में कौन से कौन से आते हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि रे सा, कोमल रे सा, या फिर मैंने आपको बोला कि कोमल गा रे, ऐसे कुछ अगर नोटेशन रहेगा तो कोमल रे सा, कोमल रे मतलब आपका होता है सा प्रेस, फिर आपको बजाना है सा, तो देखिए सा प्रेस मतलब क्लोज और सा मतलब ओपन हो गया, राइट। फिर कोमल गा मतलब रे प्रेस, कोमल गा मतलब रे प्रेस, फिर आपका रे मतलब आपका क्लोज हुआ और ओपन हुआ, राइट। तो क्लोज टू ओपन जा रहे हैं, क्लोज टू ओपन जा रहे हैं, राइट। समझ में आ गया। जब हम लोग लिखते हैं ना इसको, तो हम लोग ऐसे लिखते हैं, मान लीजिए इसको हम लोग लिखते लिख रहे हैं तो कोमल रे सा, तो हमको पता कैसे चलेगा कि क्लोज टू ओपन ट्रिक्स होगा, तो हम लोग ऐसे करेंगे, तो इसका मतलब होता है ट्रिक्स, और इसके माथे में लिखेंगे सी एरो देकर ओ, तो इसका मतलब हो गया आपका क्लोज टू ओपन ट्रिक्स बजेगा सा में। तो कैसे सा में बजेगा, क्योंकि उसके पिछले वाले नोटेशन क्लोज है, तो क्लोज से हमको ओपन जाना है, तो क्लोज से ओपन जाना है। और ट्रिक्स कहाँ मारेंगे हम लोग, स्लाइडर के साथ इधर मारेंगे, ओके। स्लाइडर के साथ हम लोग ट्रिक्स इधर मारेंगे, सा के ऊपर मारेंगे, ना किया रे के ऊपर मारेंगे, कोमल रे के ऊपर। तो समझ में आ गया कोमल रे सा, कोमल गा रे। तो ये आपका सब एक ही होल में है, मतलब ये आपका पांच नंबर होल में हो गया कोमल रे सा, ये आपका छह नंबर, सॉरी ये भी आपका पांच नंबर होल में ही हो गया, ये भी आपका पांच नंबर होल में ही हो गया, ये आपका पांच नंबर होल में ऊपर में मतलब लो में हो गया, और ये पांच नंबर होल में आपका ड्रॉ में हो गया, राइट। आ गया समझ में। अभी आगे चलेंगे तो आगे भी हो सकता है, जैसे हम लोग अगर बोल दें कि कोमल धा पा, कोमल धा पा, अगर ये नोटेशन रहेगा, ये भी आपका five six seven, seven number hole में ब्लो में चला आता है, और आपका क्लोज टू ओपन ये वाला ट्रिक्स भी इसमें पा में पड़ जाता है, राइट। तो ऐसे आप डिनोट कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका सेम होल कंसेप्ट जिसमें आपको बजाना है, ओके। इससे थोड़ा सा हटके होता है आपका different hole concept. Different hole में क्या होता है, आपका जो नोटेशन रहेगा वो आपका बस डिफरेंट होल में रहेगा। जैसे आप कुछ भी एग्जाम्पल मान मान सकते हैं, जैसे तीव्र माँ है और पा है, ये एग्जाम्पल एक हो सकता है। आप इसमें डालेंगे क्लोज टू ओपन। कैसे हो गया, तीव्र माँ मतलब होता है माँ प्रेस, तीव्र माँ मतलब होता है माँ प्रेस, और पा तो पा ही है, तो ये हो गया क्लोज टू ओपन। ये ट्रिक्स आपको मालूम चल गया। और ये जो माँ प्रेस होता है इसका जो होल नंबर है ये होता है सिक्स, सिक्स ड्रॉ, राइट। और इसमें होता है आपका पा जो है वो आपका सेवन, सेवन ब्लो, मतलब ब्लो ड्रॉ छोड़ दीजिए, मोटा मोटी ये समझ लीजिए सिक्स है सेवन है, तो दोनों अलग होल है ना, तो दोनों अलग होल का मतलब ही होता है आपका डिफरेंट होल। ऐसे कुछ एग्जाम्पल आप दूसरे भी ले सकते हैं, जैसे मैं अगर मानूं, जैसे आपका हो गया आ, कोमल नी सा, कोमल नी अपर सा, ये एग्जाम्पल हो सकता है। कोमल नी मतलब आपका कितना होल में आता है, धा को प्रेस करना होता है, इसका मतलब होता है धा प्रेस, और ये तो आपका सा होता है सा, ठीक है। धा प्रेस मतलब आप इसको लिखेंगे सेवन में, और ये होता है आपका एट में।
एट में हो गया, तो दोनों आपका अलग होल में हो गया। और आपको इसको लिखना कैसे, सा के माथे पे ये देखेंगे या ऐसे करके, और आपको क्लोज टू ओपन लिख लेना है छोटा करके। जब आप गाने की नोटेशन में लिखेंगे तब गोटा, तब आपका, आपका पूरा ऐसे क्लोज टू ओपन आप ऐसे लिख नहीं सकते, मतलब नी सा फिर क्लोज टू ओपन ऐसे ऐसे इतना बड़ा लिख नहीं सकते। ओके, तो आपको क्या लिखना है, सिंपली नी लिखेंगे, सा लिखेंगे, सा के माथे पे ये देखेंगे और क्लोज टू ओपन छोटा करके लिख लेंगे। तो आपको याद रहेगा कि क्लोज टू ओपन बजाना है। जब भी हम मैं बोलूंगा गाने में कि क्लोज टू ओपन बजाना है, क्लोज टू ओपन बजाना है, तो आपको सी टू ओ करके ऐसे लिख लेना है। और आपको मैंने समझा दिया कि दो कंसेप्ट होता है, एक तो सेम होल वाला कंसेप्ट और एक हो गया डिफरेंट होल वाला कंसेप्ट। ये इतना खास नहीं है, इतना समझाने की जरूरत भी नहीं पड़ता है। फिर भी मैं आपको एक वीडियो ऐसे ही बना के दे रहा हूँ कि आगे जाके कोई सा भी इंसान अगर बिगिनर स्टेज में भी सीखने के लिए कोशिश करेंगे तो वो लोग ये वीडियो को देख के आराम से समझ सकते हैं कि मैं क्या बताने वाला हूँ, सेम होल क्या होता है, डिफरेंट होल होता है, एग्जाम्पल क्या है, ये सब हम लोगों ने चर्चा कर ली है, राइट। तो एग्जाम्पल तो हो गया, अभी हम लोग देखते हैं कि इसको बजाते कैसे, टेक्निक कैसे, वो हम लोग माउथ ऑर्गन के ऊपर देख लेते हैं। तो चलिए हम लोग माउथ ऑर्गन के ऊपर जाएंगे।
मिस्टेक है इस पे कुछ नहीं, मिस्टेक मतलब एक कोमल नहीं होगा और एक भी कोमल नहीं होगा। मैं मतलब लिखने के टाइम वो मिस हो गया था। कोमल नहीं सा तो ही आपका क्लोज टू ओपन होगा, तो ही आपका क्लोज टू ओपन होगा। आई होप आप लोगों ने सम, समझ गए अभी कि क्या मैं बोलना चाहता हूँ। क्लोज टू ओपन तो कोमल नी सा, ये भी कोमल नी सा और नी मैंने लिख दिए थे गलती से। ओके राइट, समझ में आ गया। तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं माउथ ऑर्गन के ऊपर।
पहले हम लोग टेक्निक के बारे में चर्चा करेंगे माउथ ऑर्गन के ऊपर, उसके बाद मैं आपको एक छोटा सा प्रैक्टिस भी दे दूंगा, आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा और उसके बाद आप उसको प्रैक्टिस करिएगा, राइट। तो टेक्निक कुछ इस तरीके से, क्लोज टू ओपन तो पहला नोट क्लोज रहेगा, नेक्स्ट नोट ओपन रहेगा। पर आपको ये याद रखना है कि क्लोज टू ओपन के टाइम, मतलब मान लीजिए कोमल रे सा, जो हम लोग सा में बजाते हैं, राइट, सा को प्रेस करने से कोमल रे बजता है, पांच नंबर होल में प्रेस करके ब्लो करने से आपका बजता है, राइट। तो सारे सारे गामा हम सा को ले रहे हैं, मिडिल ऑक्टेव की सा, और कोमल रे पहले बजाएंगे फिर सा बजाएंगे। तो ये जब हम छोड़ रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं तो कोमल रे, जब छोड़ रहे हैं तब आपका सा बज रहा है, तो क्लोज टू ओपन तो हो रहा है, पर आपको ट्रिक्स डालना है, जब छोड़ रहे हैं तब आपको मार के छोड़ना है। ये मैं वीडियो में जैसे मैंने बताया हर एक गाने में बहुत टाइम बता चुका हूँ, फिर भी ये वीडियो रहेगा एकदम से एक रेफरेंस वीडियो के तरफ से, मतलब रेफरेंस वीडियो के तौर पे ये वीडियो रहेगा। जब भी मैं आगे सिखाऊंगा ये वीडियो की लिंक मैं रेफरेंस के तौर पे आपको दे दूंगा, राइट। तो ये क्लोज टू ओपन ट्रिक्स आपको एक बार ही समझना, समझ लेना है, और ये एक बार अगर सीख गए तो आप अलग-अलग जगह पे इसको यूज कर सकते हैं, और ये बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है, सुनने में भी आपको अच्छा लगता है, राइट। तो ये क्लोज टू ओपन में जब आप छोड़ रहेंगे, मतलब जब आप हाथ को छोड़ेंगे ओपन में, तब आपको नॉर्मल ओपन नहीं करना है, तब आपको क्या करना है, मार के निकलना है। मोटा मोटी ये समझ लीजिए कि जब आप छोड़े तब आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है, और कुछ ना कुछ का मतलब होता है आपको मार के निकलना पड़ेगा। अभी मारने का स्टाइल क्या है, देखिए आपका क्लोज ये है मान लीजिए और ये ओपन है, ठीक है, जैसे मैं हर टाइम आपको सिखाता हूँ, ये क्लोज है ये ओपन है, तो आप फटाक से क्लोज टू ओपन ऐसे डायरेक्ट मत कर दीजिएगा। आप क्या कीजिएगा, close to half open, half close, full open. आ गया समझ में? ये क्लोज था आपका, ये ओपन है, आपको क्लोज से ओपन के तरफ जाना है, आप एकदम डायरेक्टली मत जाइएगा। आप क्या करेंगे, क्लोज से half open, half close, full open. ये जो सिचुएशन आपका बना हाफ हाफ फुल, आ गया समझ में, half open, half close, full open, right. तो ये जो सिचुएशन बना हाफ हाफ फुल, इस सिचुएशन को ही हम लोग बोलते हैं क्लोज टू ओपन ट्रिक्स। पर आपको थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा। देखिए पहले हम लोग धीरे करते हैं, अभी इसी को ही थोड़ा सा फास्ट करते हुए जाएंगे। देखिए आ गया। हाथ की कौन से पोजीशन से आप कर सकते हैं अगर आप पूछेंगे, आप कोई सा भी पोजीशन से करिए, लोग इधर से भी करते, लोग ऐसे भी कर देते। मेरा स्टाइल मैं आपको बताता हूं, मैं इधर से करता हूं, मैं इधर से करता हूं, इधर मतलब इधर या फिर इधर से करता हूं, ऐसे मैं पकड़ता हूं। ये प्रैक्टिस भी मैं आपको आगे सिखा रहा हूं, ठीक है। तो मैं इधर से कर रहा हूं, मैं इधर से करता हूं, ओके। और लोग कोई कोई लोग इधर से भी करते, कोई लोग इधर से भी कर देते कर देते। ये डिफरेंट डिफरेंट आप समझ सकते हैं, मैन टू मैन वेरी करता है, ओके। तो ये आप लोगों को करना है क्लोज टू ओपन, जो हम लोगों ने सीखे कोमल रे सा, तो ये हो गया आपका सेम होल। अभी डिफरेंट होल में जाएंगे हम लोग, एग्जाम्पल पढ़े क्या बोले, तीव्रमा पा, तीव्रमा पा, तो सारे गामा, ये तीव्रमा हो गया। अभी डिफरेंट होल में आपको डिफरेंट जाने के टाइम में आपको बस मार देना, मतलब पा में मुंह को लेके जाने के बाद मारना है, तीव्रमा में नहीं मारना है। तीव्रमा तो आपका क्लोज है, आपको ट्रिक्स मारना है ओपन में जाके। तो ओपन में जाने के टाइम मतलब पा में जाने के टाइम, पा में पहुंचने के बाद आपको मारना है, ठीक है। जाने के टाइम बीच में तो कुछ नहीं है, पहुंचने के बाद, पा में पहुंचने के बाद आपको ट्रिक्स मारना है। आ गया समझ में? तो ये होता है आपका क्लोज टू ओपन वाला ट्रिक्स। अभी आप, आप जब घर पे प्रैक्टिस कीजिएगा ना, तब आप कुछ मत कीजिएगा, एक प्रैक्टिस आप धीमे धीमे कीजिएगा और उसके बाद उसको फास्ट में कर लीजिएगा, तो आपका सारे कुछ क्लियर हो जाएगा। प्रैक्टिस कुछ इस तरीके से है कि आप पहले मतलब पांच नंबर होल से स्टार्ट कीजिए, पांच नंबर होल को क्लोज लीजिए और उसको ओपन करने के टाइम मार के ओपन कीजिए, ट्रिक्स डाल दीजिए। फिर पांच नंबर होल के नीचे में आइए, उसको भी सेम प्रोसीड्योर के साथ आप क्लोज टू ओपन कीजिए। फिर सिक्स नंबर होल को कीजिए, फिर सेवन नंबर होल, ऐसे करके आपको पूरा कर लेना है। कैसे देखिए, मैं पांच नंबर होल से अगर, ये तो हो गया आपका साढ़े गामा पादा निशा, अगर आप क्लोज करेंगे ये चल रहा है। अभी इसी को ही आपको ट्रिक्स डालना है, क्योंकि इसमें आपका नोटेशन को आपको याद रखना नहीं है कि कौन से नोटेशन आप क्या बजा रहे हैं, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है कि आपका क्लोज टू ओपन ट्रिक्स बज रहा है कि नहीं, ये मेन मुद्दा है। आपको तो मैंने एग्जाम्पल बता ही दिए, गाने में भी जब हम लोग करेंगे तब और भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि कौन से पोजीशन में ये होता है। हालांकि बहुत सारे गाना ऐसे हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं जिसमें क्लोज टू ओपन ट्रिक्स पड़ा है, फिर भी आगे जाके बहुत सारे गाने हम लोग ऐसे करेंगे जिसमें ये ट्रिक्स पड़ेगा। तो वो मेन मुद्दा नहीं है कि नोटेशन क्या है, वो थोड़ा सा आप दिमाग में सोच सकते हैं कि कोमल रे सा है, फिर आपका कोमल गा रे है, ऐसे आप सोच सकते हैं। मेन मुद्दा ये है कि आपको पांच नंबर होल से अप टू मतलब जाना है, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन ऐसे करके आपको जाना है। जितना दूर आप जा सकते हैं आप उसको मार के मार के जाइएगा, ब्लो भी करेंगे ड्रॉ भी करेंगे। ये ब्लो हो गया, ये ड्रॉ हो गया, ओके। तो सा से सा तक हम लोग गए पर उल्टा, मतलब क्लोज टू ओपन करे तो कोमल रे सा, फिर कोमल गा रे, समझ गया ना, ऐसे हम लोग पूरे गए, ओके। और जब ये हो जाएगा, मतलब नॉर्मल स्पीड में जब आपने कर लिए स्लो वर्जन में या फिर नॉर्मल स्पीड में, जब ये आपने कर लिए तब आपको थोड़ा सा इसको फास्ट करना है, ताकि कोई सा भी पोजीशन में अगर फास्ट भी रहे गाना तब भी ये ट्रिक्स आप फटाक से मार सकते, ठीक है। कोई कोई गाना तो स्लो होता है, कोई कोई गाना नॉर्मल स्पीड में चलता है, उसमें तो आप मार ही सकते हैं, पर आपको फास्ट भी प्रैक्टिस करके रखना है कि फटक से अगर पाधा नहीं पा, पा, पामा गाड़ी ऐसे कुछ बजा बजा फिर भी आप उसको बजा सकते हैं, पामा गाड़ी पामा गाड़ी ऐसे भी हम लोग बजाते हैं। तो आपको फास्ट भी करके रखना है, वही प्रोसीड्योर सा से सा तक आपको जाना है, पर फास्ट जाना है। तो देखिए आ गया समझ में, ये अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कीजिएगा। आज का वीडियो यही तक समाप्त करते हैं। ये हो गया आपका close to open tricks. Next video में हम लोग करेंगे ओपन टू क्लोज ट्रिक्स। चलिए बाय।